हेलो दोस्तों वेलकम बैक टो मैं चैनल तो आज हमारा टोपिक है वो है ब्लड ग्रूपिंग ब्लड ओफ एवरी हुमन बिंग अपियर्ट टो बी सीमिलर इन अपियरंस हम सभी का जो ब्लड है वो दिखने में सभी का एक जैस होता है बट इन डिफरेंट इन सर्टेन असपेक्ट लेकिन कई असपेक्ट में वो अलग होता है वो कैसे होता है उसके बारे हम सठी करेंगे यह एंटिजन होते है वो सभी में अलग अलग होते है the antigen are different in person to person okay thus providing them a different blood group और ये सबी को जो antigen होते है वो सबी को अलग-अलग blood group प्रदान करते हैं blood group चार टाइब के होते हैं A, B, A, B and O okay उसके अंदर present होते है antigen A B के अंदर B, A, B के अंदर A, B और O के अंदर कोई antigen present नहीं होता है जो blood group A है जो donor और recipient है इसके बारे में हम बात में study करेंगे RH grouping another antigen the RH antigen is also observed on the surface of RBC सिर्फ antigen A, B या फिर A नहीं होते है RBC के उपर एक और antigen होते है जिसका नाम होता है RH जिसके फुल फॉर्म है रहीस तो such people are called जिसके अंदर ये antibody present होते है उसको हम RH positive कहते है और जिसके अंदर भी ये RH नाम की जो antibody है वो एपसेंट होता है उसको हम RH negative कहते है RH group should be matched before transfusion जो RH के जो grouping है उसको transfusion से पहले हमें match कर लेना चाहिए अगर positive वाला negative वाले को अगर blood donate करेगा तो उसकी चेहर है वो foreigner particle को accept नहीं कर पाएगी इसलिए हमारे transfusion से पहले RH के जो RH का जो positive है और जो negative है उसको match कर लेना ज़रूरी है RH factor की खोज Lance Tinner and Wheeler ने 1940 में की थी 1940 में और कैसे के थी rabbit और एक monkey जिसका नाम था मैक कर रही से उसको immunize करके और यह हम लास्ट वीडियों पर चेहें on the surface of RBC of a person, blood group antigen is present that are termed as agglutinogens